हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के बारे में। अनुच्छेद 21 क्या कहता है? ये बताता है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान का पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको भारतीय संविधान का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के बारे में। ये कहता है कि प्राण व दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। अब यहां पर दो चीजें मैं बता दूं आपको, दो चीजें बताई गई हैं, एक तो प्राण और एक दैहिक स्वतंत्रता, यानी कि प्राणों की स्वतंत्रता और दैहिक स्वतंत्रता, यानी कि देह की स्वतंत्रता, यानी कि हमारे शरीर की स्वतंत्रता। प्राण की स्वतंत्रता में कौन-कौन सी चीजें शामिल हो सकती हैं और दैहिक स्वतंत्रता में कौन-कौन सी चीजें शामिल हो सकती हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्राण की स्वतंत्रता के बारे में। प्राण की स्वतंत्रता में सबसे पहली चीज अपन देखें तो वो है पर्यावरण। क्यों? क्योंकि पर्यावरण ही सबसे महत्वपूर्ण होता है। सिर्फ जीवन जीना मात्र जो है प्राण की स्वतंत्रता में नहीं है, पर्यावरण भी महत्वपूर्ण स्थान अपना इसमें रखता है। उसका कारण यह है कि यदि अच्छा वातावरण होगा, अच्छा पर्यावरण होगा, अच्छी हवा होगी तो आदमी जो है स्वस्थ वातावरण में स्वस्थ पूर्वक रह पाएगा और इसके साथ ही वह अपने मानसिक यानी कि मन का उपयोग अच्छी तरीके से किन्हीं कार्यों में कर पाएगा। सिर्फ जीवन जीना इसमें शामिल नहीं है। सिर्फ जीवन जीना तो जैसे जानवर जीते हैं वैसे भी कोई जी सकता है, लेकिन यहाँ पर हम मनुष्य हैं और मनुष्य के लिए किन-किन चीजों की आवश्यकता होती है, ये सारी की सारी प्राण की स्वतंत्रता में, दैहिक स्वतंत्रता में शामिल की गई हैं। इसमें एक बात और ध्यान रखें कि इसमें जो है स्वयं को मार देना यानी कि मृत्यु का अधिकार इसमें शामिल नहीं है, जीवन का अधिकार इसमें शामिल है। जीवन का अधिकार है, मृत्यु का अधिकार नहीं है। मृत्यु के अधिकार में आपने देखा होगा कि भारतीय दंड संहिता की धारा 309 में यदि कोई आत्महत्या करने का प्रयास करता है तो उसे 309 के अंतर्गत दंड दिया जाता है। अब यदि वो मर जाए तो, तो कोई बात ही नहीं, फिर किसको दंड देंगे। लेकिन यदि वो जिंदा रह जाए और आत्महत्या के प्रयास में विफल हो जाए तो फिर उसको जो है कानून के द्वारा सजा दी जा सकती है। क्यों? क्योंकि कहा यह गया है कि किसी भी व्यक्ति का खुद के प्राणों पर अधिकार नहीं होता, उसका दायित्व समाज के लिए भी है, परिवार के लिए भी है। वह व्यक्ति परिवार के लिए भी कार्य करे, समाज के लिए भी कार्य करे, उसके दायित्व सिर्फ उसके लिए नहीं होते, परिवार के लिए भी होते हैं, समाज के भी लिए होते हैं और देश के लिए भी होते हैं। कोई भी व्यक्ति देश की अमूल्य निधि है, इसलिए ना तो वो स्वयं अपने आप को खत्म कर सकता है और ना ही कोई दूसरा व्यक्ति उसके प्राणों का हनन कर सकता है।
इस प्रकार से हम देखें तो आत्महत्या करना भी जो है गलत है और इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत नहीं रखा गया है, यानी कि जीवन जीने का अधिकार है, मृत्यु का अधिकार नहीं है। अगला पॉइंट देखिए हेल्थ के संबंध में कि सिर्फ जीवन जीना तो कोई मतलब का नहीं है, इसलिए हेल्थ भी इसमें शामिल किया गया है। सीधे सीधे मोटे मोटे शब्दों में यदि हम पढ़ें तो रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा और स्वास्थ्य, ये सब चीजें मिलना चाहिए जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत। ये तो हमने बात करी प्राण की। अब दैहिक स्वतंत्रता की यदि हम बात करें तो दैहिक स्वतंत्रता में यदि कोई व्यक्ति एकांतवास में जाना चाहता है, एकांत रहना चाहता है, तो ये उसकी मर्जी है, रह सकता है वो। इसके अलावा में निजता का अधिकार, निजता का अधिकार यानी कि प्राइवेसी का जो उसका अधिकार है वह भी उसे दिया गया है और ये भी भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आता है कि वह किन्हीं बातों को गुप्त रख सकता है, किन्हीं बातों को छुपा सकता है, ये उसका अधिकार है, निजता का अधिकार, प्राइवेसी का अधिकार। अगला पॉइंट यदि हम समझें तो किसी भी प्रकार का कार्य कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार से कर सकता है, उसे कोई रोक टोक नहीं है, लेकिन कानून का निर्बंधन उस पर लगाया गया है। कानून का निर्बंधन लगाया है मतलब कि कोई भी कार्य वह कर सकता है, उसको सारी स्वतंत्रताएं हैं, लेकिन स्वच्छंद नहीं है वो। वह भारत का एक नागरिक है और भारत के नागरिक होने के नाते उसके दायित्व हैं। कोई भी व्यक्ति यदि भारत का नागरिक नहीं भी है तो भी यदि वो भारत के अंदर है तो उसके दायित्व भारत के प्रति हैं। ये जो अधिकार है यानी कि अनुच्छेद 21 के अंतर्गत प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है, ये सिर्फ भारत के नागरिकों को ही नहीं बल्कि भारत के, भारत में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को है। व्यक्ति और नागरिक में थोड़ा सा अंतर है। व्यक्ति वह भी हो सकता है जो विदेश से आया है और भारत का नागरिक नहीं है, जबकि नागरिक वह है जो भारत का नागरिक है, जिसे भारत की नागरिकता मिली हुई है, भारत में वोट देने का अधिकार है, ये सारी चीजें उसमें शामिल हैं। यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को भी और भारत के नागरिक को भी, जो भारत के अंदर व्यक्ति है उसको भी ये अधिकार हैं अनुच्छेद 21 के अंतर्गत। अब यहां पर यदि हम बात करें तो मनुष्य जीवन सिर्फ जानवरों जैसा जीवन तो जीने के लिए तो कोई है नहीं है। ऐसा तो है नहीं है कि आपको जिंदा छोड़ दिया, रहो आप जीते रहो और यही आपकी प्राण और देह स्वतंत्रता, ऐसा नहीं है। गरिमापूर्ण जीवन जीना सभ्य माहौल मिलना, खतरनाक उद्योगों से संरक्षण, स्वास्थ्य मिलना, निःशुल्क स्वास्थ्य, निःशुल्क शिक्षा और निःशुल्क कानूनी सहायता, ये चीजें भी इसमें शामिल हैं। आपने देखा होगा कि सरकार के द्वारा स्वास्थ्य चिकित्साएं फ्री दी जाती हैं। कुल मिला के सरकारी सरकारी अस्पताल में देखा होगा टीकाकरण कर रहे हैं और जो है छोटे-छोटे बच्चों को जो है पोलियो का टीका, इसका टीका, उसका टीका फ्री में लगा रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये सरकार का दायित्व है कि वह स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध करवाए। प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य स्वस्थ रहने का अधिकार है। इसी प्रकार से देखा होगा कि 6 से 14 साल के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा सरकार के द्वारा दी जा रही है। ये भी जो है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के अंतर्गत है। निःशुल्क कानूनी सहायता, यदि कोई व्यक्ति सक्षम नहीं है कानूनी सहायता प्राप्त करने के लिए तो सरकार उसको कानूनी सहायता उपलब्ध कराएगी। यानी कि ये सारे के सारे दायित्व सरकार को दे दिए गए हैं कि सरकार प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के लिए प्रत्येक व्यक्ति का ध्यान रखे। तो यहाँ पर यदि हम भारतीय संविधान में देखेंगे तो खाली दो लाइनें लिख दी गई हैं। भारतीय स्वतंत्र मतलब भारतीय संविधान में सिर्फ दो लाइन लिख करके इतिश्री कर दी गई है अनुच्छेद 21 के बारे में। लेकिन अनुच्छेद 21 सिर्फ दो लाइनों में सिमट जाए ऐसा संभव नहीं है। वे दो लाइनें कौन सी लिखी गई हैं मैं आपको पढ़ देता हूं। इसमें लिखा हुआ है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित किन्हीं प्रक्रियाओं के अनुसार वंचित किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। यानी कि कानून के द्वारा कुछ निर्बंधन लगाए गए हैं, उनके अंतर्गत उन्हें किसी भी व्यक्ति को अनुच्छेद 21 के अंतर्गत वंचित किया जा सकता है, अन्यथा वंचित उसको नहीं किया जा सकता। मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है तो उसको जो है उठा करके कैद में डाल देंगे, जेल में डाल देंगे। लेकिन यदि किसी व्यक्ति ने कोई अपराध ही नहीं किया है तो फिर उसे स्वतंत्र विचरण करने का अधिकार है, उसे बंद नहीं किया जा सकता। जैसा कि अपन ने पहले देखा ना, पुराने जमाने में राजा महाराजाओं के टाइम पे गुलाम गुलाम हुआ करते थे। गुलाम हुआ करते थे मतलब कि उनको पशुओं की तरह खरीदा और बेचा जा सकता था, और जैसा उपयोग हम आज पशुओं से लेते हैं वैसा उपयोग हम उनसे ले सकते थे। और जैसे आज हम पशुओं को बेच सकते हैं ऐसा मनुष्यों को भी बेचा जाता था, वो होते थे गुलाम। लेकिन यदि हम बात करें तो यहाँ पर गुलाम प्रथा को बंद कर दिया गया है। यदि कोई व्यक्ति गुलाम है या गुलाम खरीदा गया है, बेचा गया है या रखा गया है, तो वह प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के अंतर्गत मुकदमा लगा सकता है, हाई कोर्ट में जो है वाद दायर कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है।
और प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के अंतर्गत उसको गुलामी से मुक्त किया जा सकता है। तो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता मात्र दो लाइन लिख देने से नहीं है, इसका महत्व बहुत ज्यादा है। और साथ में ही प्रत्येक व्यक्ति को अधिकार है कि वह सुप्रीम कोर्ट में जाकर के, हाई कोर्ट में जाकर के अपने अधिकारों के लिए लड़ सके और अपनी स्वतंत्रता प्राप्त कर सके प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के अंतर्गत। तो आज हमने अध्ययन किया अनुच्छेद 21 के बारे में। यदि आप अनुच्छेद 22 का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। यहां पर क्लिक करेंगे तो अनुच्छेद 22 के साथ आपको भारतीय संविधान के समस्त वीडियो, आईपीसी के समस्त वीडियो और सीआरपीसी के समस्त वीडियो यहां से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।